हेलो स्टूडेंट्स, आज हम फिर से रिवीजन सीरीज़ लेके आए हैं, जिसमें हमने शेक्सपियर को, शेक्सपियर का हमने पढ़ लिया था, उनके प्लेस चल रहे थे, उनके प्लेस की समरी वगैरह जो भी था, उनके सारे कैरेक्टर प्लेस के सब वो हम पढ़ चुके हैं। इसके पहले हमने दी मर्चेंट ऑफ वेनिस को कवर कर लिया है, जिसके अंदर उसके सारे क्वेश्चंस भी थे, वो सारे ही कवर कर लिए हैं। अगर आपने वो सारी वीडियोस को नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। आज हम उनका अगला प्ले पढ़ने जा रहे हैं, the Merry the Merry Wives of Windsor. Okay, यानी कि हमने सिक्स, यहाँ पे सेवन प्लेज हैं, यानी कि हमने सिक्स प्लेज को कवर कर लिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर वॉच कर लीजिएगा। ओके, सो लेट्स बिगिन। आज हम देखेंगे the Merry Wives of Windsor. ये भी शेक्सपियर का एक प्ले है जो कि आपका कॉमेडी है। ये कब आया था? 1597 टू 98, पंद्रह सौ सत्तानवे के अट्ठानवे के बीच में ये प्लेज आए हैं विलियम शेक्सपियर के। इसका सोर्स क्या है? द प्लॉट इज़ ओरिजिनल. इसका जो प्लॉट है वो ओरिजिनल है, but the inspiration might inspiration might have come from Ovid Metamorphoses and John Lyly की इंडिमियन से है इसका सोर्स, और इसका जो प्लॉट है वो ओरिजिनल है। इसकी सेटिंग कहाँ रखी हुई है? विंडसर में ही है। ओके, तो आपको यहाँ पे याद करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, the Merry Wives of Windsor ही है, तो इसकी सेटिंग भी विंडसर है। एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है सेटिंग, ये सारी चीज़ें। ओके, अब इसके कुछ मेन कैरेक्टर्स हैं, देख लेते हैं। कैरेक्टर्स से भी क्वेश्चन आ जाते हैं, तो कैरेक्टर्स को भी आप लोग ज़रूर देखा करिए, लर्न कर लीजिए कि कौन कौन से कैरेक्टर्स मेन हैं। सारे ही कैरेक्टर्स कहीं से भी पूछ लेगा, अगर क्वेश्चन आना ही रहेगा तो कहीं से भी आ सकता है, है ना। और जब विलियम शेक्सपियर का ही प्लेज है तो सारे ही कवर करने होंगे, चाहे वो कोई भी कैरेक्टर हो। तो पहला इसमें है John Sir John Falstaff, Sir John Falstaff. Next character है डॉक्टर केस, जो कि एक फ्रेंच फ्रेंच फिजिशियन है। नेक्स्ट है मिस्ट्रेस क्विकली, ये सर्वेंट टू डॉक्टर केस की हैं। ये कौन है? मिस्ट्रेस क्विकली, ये डॉक्टर केस की सर्वेंट है। रॉबर्ट शैलो, ये कौन है? एक कंट्री जस्टिस है। अब्राहम सिलेंडर, ये शैलो का कजिन है। सिंपल कौन है? सर्वेंट टू सिलेंडर, ये मैंने कम्युनिटी में पूछा भी था। फेंटन कौन है? एक यंग जेंटलमैन है। तो इस टाइप के जो कैरेक्टर्स हैं ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो इसको ज़रूरी है पढ़ना। ओके, तो सिंपल कौन है? ये सिलेंडर का सर्वेंट है और फेंटन एक एक यंग जेंटलमैन है। Mistress Ford, Mistress Page and next जो कैरेक्टर है Anne Page, mistress mistress Page की डॉटर है, इन लव विद फेंटन। ये एन पेज कौन है? ये मिस्ट्रेस पेज की डॉटर है जो किससे प्यार करती है? फेंटन से। फेंटन कौन है? एक यंग जेंटलमैन है। ओके, और मिस्ट्रेस फोर्ड और मिस्ट्रेस पेज ये दो लेडी हैं।
अब यहाँ पे इसकी कुछ फेमस स्पीचें दी, स्पीच हैं, तो देख लेते हैं। Oh what a world of wild ill favoured faults look handsome in three hundred pounds a year, ये कौन बोलता है? एन पेज। नेक्स्ट है, this is the third time I hope good luck lies in odd numbers away go, they say there is divinity in odd numbers either in nativity change और डेथ। तो ये फाल्स्टाफ कहता है। आगे है, the play features the character Sir John Falstaff the fat knight in love at Queen Elizabeth's request who had previously been featured in Henry fourth part one and second. तो यहाँ पे कहा गया है कि जो ये जो कैरेक्टर है सर जॉन फाल्स्टाफ, इसको इनको प्ले में लाया गया इसलिए क्योंकि क्वीन एलिजाबेथ की रिक्वेस्ट पे लाया गया, और किस लिए लाया गया कि फाल्स्टाफ को, जो कि फाल्स्टाफ एक कॉमेडी कैरेक्टर है, तो ये इन्होंने शेक्सपियर से, क्वीन एलिजाबेथ ने शेक्सपियर से कहा कि फाल्स्टाफ को लव दिखाया जाए, कि फाल्स्टाफ को प्यार हो गया है किसी से, तो इस प्ले में दिखाया गया है फाल्स्टाफ को दोनों लेडी से प्यार हो जाता है। कौन सी दोनों, दोनों लेडी से? ये mistress Ford and mistress Page, ये दोनों लेडी से ही प्यार में दिखाया गया इस प्ले को। ओके, ये चीज़ यहाँ पे दिखाया गया है। और इसके पहले वो किस में है? Henry fourth part one and part second. Falstaff किस में है? The merry the merry wives of Windsor में भी है और Henry fourth part one and part second में भी है। ओके, तो ये यहाँ पे इसकी समरी दी गई है the merry wives of Windsor की, तो इसको आप लोग, इसका पीडीएफ मिलेगा, आप लोग देख पढ़ लीजिएगा। ओके, इसकी जो इसका वो है समरी है। आगे हम नेक्स्ट प्ले पे चलते हैं। ये इंपॉर्टेंट प्ले है मच अडू अबाउट नथिंग, इसे क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में, तो इसको भी देख लेते हैं। तो नेक्स्ट उनका प्ले क्या है, मच अडू अबाउट नथिंग, जो कि एक कॉमेडी है। ये भी कब आया है? विलियम शेक्सपियर का प्ले है ये, 1598 में आया है। इसका सोर्स क्या है? लोडोविको अरिस्टो का ऑरलैंडो फ्यूरिशो, जो कि 1516 में आया है। The English translation by John Harrington in 1590। इसका जो इंग्लिश ट्रांसलेशन है वो किसके द्वारा किया गया है? जॉन हैरिंगटन के द्वारा किया गया है 1591 में। इसकी सेटिंग इस प्ले की कहाँ हुई है? तो मेसिना में हुई है। ओके, अब इसके कुछ कैरेक्टर्स हैं, देख लेते हैं। इसके कुछ मेन कैरेक्टर्स हैं। पहला कैरेक्टर है डॉन पेड्रो। डॉन पेड्रो कौन है? ये प्रिंस ऑफ एरोगन है, प्रिंस ऑफ एरोगन का राजकुमार है। नेक्स्ट कैरेक्टर है डॉन जॉन, जो कि एक बास्टर्ड प्रिंस है। ये डॉन पेड्रो का ही भाई है, ब्रदर ऑफ डॉन पेड्रो। यहाँ पे बताया भी है कि ये डॉन पेड्रो का भाई है, बट, बट क्या है, ये बास्टर्ड है, मतलब ये विलन का काम करता है इस प्ले में। नेक्स्ट कैरेक्टर है Claudio. Claudio of Florence, a count, a companion of Don Pedro, friend to Benedick. तो ये डॉन पेड्रो का दोस्त भी है, कंपेनियन भी है और बेनेडिक का भी दोस्त है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट कैरेक्टर है बेनेडिक। बेनेडिक कौन है? एक लॉर्ड, एक लॉर्ड और सोल्जर है जो कहाँ से आया है? पाडुआ से आया हुआ है और डॉन पेड्रो का कौन है? कंपेनियन है। लियोनाटो, लियोनाटो कौन है? गवर्नर ऑफ मैसिना, मैसिना का गवर्नर है। हीरो, ये इस प्ले की हीरोइन है जिसका नाम है हीरो। ओके, तो हीरोइन का नाम ही हीरो है।
ये डॉटर ऑफ लियोनार्डो, ये लियोनार्डो की बेटी है। बैट्रिस, इसको बैट्रिस भी पढ़ सकते हैं, बिट्राइस भी पढ़ सकते हैं। ये कौन है? ये लियोनार्डो की भतीजी है, नीस। नेक्स्ट है मार्गरेट एंड उर्सला, ये मैंने पूछा था कम्युनिटी में उर्सला का, तो ये दोनों एक वेटिंग जेंटल वुमेन है, अटेंडेंट ऑफ हीरो, हीरो की वेटिंग जेंटल वुमेन है। Okay, Margaret and Ursula. Next character है डॉगबेरी एंड वर्जिस, तो ये कौन है? ये कांस्टेबल्स हैं जो कि पुलिस के तौर पर इस प्ले में जाने जाते हैं कि पुलिस कांस्टेबल्स हैं। इसके कुछ फेमस स्पीच हैं, देख लेते हैं। इसकी फेमस स्पीच क्या है? How much better is it to weep at joy than to joy at weeping. ये कौन कहता है? लियोनार्डो कहता है, सॉरी लियोनार्डो कहते हैं, कहते हैं how much better is to weep at joy, मतलब आनंद में रोना, than to joy at weeping, आनंद में रोना, रोने में आनंदित होने से कितना उत्तम है। ये कौन कहता है? लियोनार्डो। नेक्स्ट है I had rather hear my dog bark at a crow than a man swear he loves me. ये बिट्राइज कहता है कि मैंने अपने कुत्ते को एक कौवे पर भौंकते हुए सुना था, बजाय कि, बजाय इसके कि वो मुझसे प्यार करता है। ये किसने कहा है? बेट्राइज ने। Sigh no more lady, sigh no more, men were deceivers ever. ये बाल्सर कहता है। बाल्सर क्या कहता है कि साय नो मोर मतलब आह और नहीं, शाय मीन्स क्या होता है? आह भरना, आह और नहीं, लेडीज़ देवियों, आह और नहीं। जो पुरुष होते हैं, जो मेन होते हैं, वो कभी धोखेबाज थे, होते हैं, धोखेबाज होते हैं। ये कौन कहता है? Balthasar. Okay, next, some Cupid kills arrows, some with traps. कुछ जो क्यूपिड हैं, क्यूपिड मतलब होता है कामदेव, जो मतलब कुछ क्यूपिड हैं वो एरो से मारते हैं और कुछ ट्रैप करके मारते हैं। तो ये कौन कहता है? हीरो। इस प्ले की हीरोइन जो है, जो नायिका है, उसका नाम है हीरो। नेक्स्ट है everyone can master grief but he that has it. ये बेनेडिक्ट कहता है कि हर कोई एक दुख में महारत हासिल कर सकता है, लेकिन वह जिसके पास है। तो ये बेनेडिक्ट ने कहा है। नेक्स्ट है for there was never yet philosopher that could endure the toothache patiently. ये लियोनार्डो कहते हैं। नेक्स्ट है foul words is but foul wind and foul wind is but foul breath and foul breath is noisome, therefore I will depart unkissed. ये बिट्राइस ने कहा है। नेक्स्ट है done to death by slanderous tongues, ये क्लॉडियो ने कहा है। और इस प्ले की फेमस सीन क्या है? वेडिंग सीन है। Okay, much ado about nothing की जो फेमस सीन है ये क्या है? वेडिंग सीन है। यहाँ पे इसकी समरी दी गई है मच अडू अबाउट नथिंग की, तो इसको भी आप लोग देख लें। यहाँ पे हिंदी भी दिया गया है इसका, तो इसका पीडीएफ मिल जाएगा, तो आप लोग यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, है ना, क्योंकि अभी इसका बताना, समरी पढ़ना तो वीडियो बहुत लेंदी हो जाना, तो पीडीएफ मिल जाएगा, इसकी पूरी हिंदी भी यहाँ पे दी हुई है। इसका पीडीएफ आप लोग को मिल जाएगा Hina English Classes पे, टेलीग्राम पर। ओके, चलिए इसके क्वेश्चन पे चलते हैं, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी हैं, उसको कर, कर लेते हैं हम लोग।
मच अडू अबाउट नथिंग का की पॉइंट्स कुछ, यानी कि कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो इसका क्वेश्चंस हम लोग कर लेते हैं। ओके, चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, who refuses to marry in the beginning of the play. मतलब प्ले की शुरुआत में शादी करने से कौन इनकार करता है, तो कौन किसने कर, कौन करता है, बेनेडिक्ट एंड बिट्राइस, ये दोनों शादी करने से इनकार करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where and when does the play take place. ना मतलब जो प्ले है वो कब और कहाँ होता है, तो प्ले कहाँ कब होता कहाँ होता है, सिसिली में होता है, और कब होता है, सिक्सटीन सेंचुरी में होता है, सोलहवीं शताब्दी में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how does Claudio woo Hero. यहाँ पे कह रहा है कि क्लॉडियो हीरो को कैसे लुभाता है, वो कैसे करता है, तो ही डजेंट, वो नहीं करता है, क्लॉडियो हीरो को लुभाता नहीं है, डॉन पेड्रो उसकी जगह पे करता है। यहाँ पे बताया, बताया भी है, ही डजेंट, वो नहीं करता है, Don Pedro does, Don Pedro करता है, क्योंकि उसकी जगह पे हीरो को वो करना कौन जाता है, डॉन पेड्रो जाता है, क्लॉडियो नहीं जाता है। Next, at the beginning of the play what is Beatrice's relationship to Benedick. तो प्ले की शुरुआत में बिट्राइस का रिलेशनशिप बेनेडिक्ट से क्या था, कैसी रिलेशनशिप थी, तो यहाँ पे वो लोग शुरुआत में क्या थे, एनिमी थे। नेक्स्ट है who is Leonato, Leonato कौन है, तो हीरो के फादर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what does Don John want. अब डॉन जॉन कौन है, जो बास्टर्ड प्रिंस था डॉन पेड्रो का, वो है। What does Don John want, वो क्या करना चाहता है, वो क्लॉडियो को बर्बाद करना चाहता है। Okay, next, who carries out Don John's plan. तो डॉन जॉन की योजना को कौन अंजाम देता है, तो बोरेचियो, बोरेचियो एंड मार्गरेट। ये डॉन जॉन जब हीरो पे इल्ज़ाम लगाता है तो उसको अंजाम कौन देता है, किसको वो मोहरा बनाता है, बोरेचियो और मार्गरेट से वो अपना काम करवाता है। नेक्स्ट है what reason does Don John give for his sullenness. तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो डॉन जॉन है वो अपने उदासी का क्या रीज़न बताता है, वो कहता है कि it's in his nature, वो ये उसके स्वभाव में, मतलब उदासी उसके नेचर में है। Who is said to be an ass, किसे गधा कहा जाता है इस प्ले में, तो डॉगबेरी को कहा जाता है। डॉगबेरी कौन है, डॉगबेरी, डॉगबेरी और वर्जिस कौन है, एक पुलिस कांस्टेबल्स हैं। नेक्स्ट, इस प्ले के कैरेक्टर, मेरा मानना है कि इस प्ले के जितने भी कैरेक्टर हैं, जो भी क्वेश्चन बनते हैं, इसको अच्छे से आप लोग पढ़ लीजिए, क्योंकि इस प्ले से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। Why does Claudio reject Hero at the altar. Claudio Hero को अल्टर पर रिजेक्ट क्यों करता है? सो, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा he thinks she cheated on me on him and lost her virginity. वह सोचता है कि उसने उसे धोखा दिया है और उसने अपनी वर्जिनिटी को खो दिया है, सो इसलिए वो उसे शादी करने के लिए अल्टर पे मना कर देता है।
Okay, next, who discovers Don John's evil plot? तो डॉन जॉन का जो एविल प्लॉट था, जो भी उसकी जो दुष्ट साजिश थी, इसको डिस्कवर किसने किया, पता किसने लगाया? तो the watch. ये भी एक कैरेक्टर है इस प्ले का, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, उसमें नहीं था, यहाँ पे है कैरेक्टर the watch. ये भी कैरेक्टर आपके मच अडू अबाउट नथिंग में आता है और ये डॉन जॉन के एविल प्लॉट को ही डिस्कवर यही करता है the watch. Okay, next, what does Leonato's household do to punish Claudio for shaming Hero? तो यहाँ पे क्या कहता है, यहाँ पे कहता है कि लियोनाटो का जो परिवार है वो हीरो को शर्म <coughs> शर्मसार करने के <coughs> सॉरी, यहाँ पे क्या कह रहा है, <coughs> जो लियोनाटो, लियोनाटो का जो परिवार है वो हीरो को शर्मसार करने के लिए, क्लॉडियो को दंडित करने के लिए क्या करता है? तो he pretends Hero is dead and challenges Claudio to a duel. <coughs> मतलब वो हीरो को, वो बहाना करते हैं हीरो मर चुकी है और वो क्लॉडियो से डुअल करने का चैलेंज करते हैं। Next, which two characters write love sonnet? कौन से दो ऐसे कैरेक्टर्स हैं, ये क्वेश्चन आया भी है, कौन से दो ऐसे कैरेक्टर हैं जो लव सोनेट लिखते हैं मच अडू अबाउट नथिंग में? तो Beatrice and Benedick. Next, to whom done, sorry, to whom does Don Pedro propose marriage? Don Pedro किसे शादी करने के लिए प्रपोज करता है? तो बीट्राइस को ही करता है। क्लॉडियो की जगह पे वो आता है उसको वो करने, और वो मतलब क्लॉडियो की जगह पे ही आता है बीट्राइस से सब कुछ उसका काम करने के लिए क्लॉडियो की जगह पे आता है वो। Okay, next, why is Margaret mistaken for Hero? यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि मार्गरेट को हीरो समझने की भूल क्यों हो जाती है? क्योंकि she is wearing Hero's clothes, क्योंकि वह हीरो के कपड़े पहने रहती है। Next, which character is sad at the end of the play? Play के अंत में कौन सा कैरेक्टर इसमें सैड है? तो डॉन पेड्रो ही है। नेक्स्ट है, what makes Claudio realise that he wrongly accused Hero? तो क्लॉडियो को क्या एहसास होता है कि उसने हीरो के साथ गलत किया है? कब होता है, क्या एहसास होता है कि जब Borachio confession of Don John's plot, जब ब्रोचियो बताता है डॉन जॉन के इविल प्लॉट को बताता है कि सारी साजिश इसने की थी, हीरो सही है, तब जाके उसको रियलाइज होता है कि उसने हीरो के साथ गलत किया। Okay, next, when was this play probably first performed? ये जो प्ले है ये संभवतः सबसे पहले प्रदर्शित कब हुआ था? तो 1599 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how do Don Pedro and Claudio make Benedick fall in love with Beatrice? तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि डॉन पेड्रो और क्लॉडियो कैसे बेनेडिक्ट को बिट्राइस के, सॉरी, बिट्राइस से प्यार करने के लिए मजबूर करते हैं।
कैसे करते हैं दोनों डॉन पेड्रो क्लॉडियो बेनेडिक्ट को ताकि बेनेडिक्ट बिट्राइस से प्यार करे, क्या योजना करते हैं ये लोग, क्या योजना बनाते हैं? तो कहते हैं कि they have him overhear their conversation in which they assert that she is in love with him. तो उन्होंने अपनी, उन्होंने उसे अपनी ही बातचीत सुनाई जिसमें वे दावा करते हैं कि वो उससे प्यार करती है। मतलब ये दोनों आपस में बात करते हैं, कहते हैं कि बेट्राइस बेनेडिक्ट से बहुत प्यार करती है और बेनेडिक्ट को सुनाते रहते हैं। तो बेनेडिक्ट के दिल में भी आ जाता है कि हाँ बिट्राइस मुझसे नफरत नहीं करती, प्यार करती है। और उसी तरह ये लोग बिट्राइस को भी सुनाते हैं बेनेडिक्ट का। ओके, झूठ ही सुनाते हैं। Have Beatrice and Benedick courted before? तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि क्या बिट्राइस और बेनेडिक्ट ने पहले प्रेम संबंध बनाए हैं? तो yes, but Benedick left her. Next question है why is it necessary for hero to seem to die? Hero को मरा हुआ दिखाना क्यों ज़रूरी था? Because her reputation has been publicly tarnished, क्योंकि उसकी जो रेपुटेशन रही है वो सार्वजनिक रूप से कलंकित हो गई थी, इसलिए। Next, what term best describes Dogberry's verbal comedy? Dogberry की जो वर्बल कॉमेडी का सबसे अच्छा वर्णन कौन सा शब्द करता है? तो मेलाप्रोपिज्म करता है। ये भी वर्ड इस प्ले में है। Next, what is Balthazar songs in act second scene third about? जो यहाँ पे क्या कह रहा है कि act second, act second scene third में बाल्थसर का गीत किस बारे में है? तो दी इनफिडिलिटी ऑफ मैन, पुरुषों की बेवफाई के बारे में है। Next, what does the savage bull symbolize? इसमें जो सवेज बुल है वो किसका सिंबलाइज है, किसका प्रतीक है? जो जंगली बैल है, तो the man unwilling to marry, आदमी शादी करने को तैयार नहीं है, उसके लिए है। नेक्स्ट, तो यहाँ पे अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the most socially powerful person in the play? तो इस प्ले में मोस्ट सोशली पावरफुल पर्सन कौन है? तो यहाँ पे कौन हो जाएगा? डॉन पेड्रो है। Okay, next, in the absence of credible evidence to the contrary who must be viewed as the author of Shakespeare's plays? तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि इसके विपरीत विश्वसनीय साक्ष्य के अभाव में शेक्सपियर के नाटकों के लेखक के रूप में किसे देखा जाना चाहिए? तो विलियम शेक्सपियर को ही देखा जाना चाहिए। Next, along with As You Like It and Twelfth Night, Much Ado About Nothing shares what characteristic? तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि एज you like it और ट्वेल्थ नाइट के साथ मच अडू अबाउट नथिंग क्या विशेषता शेयर करता है, क्या कैरेक्टरिस्टिक शेयर करता है? तो इसमें भी शेयर करता है कि नो डेथ। तो जिस तरह एज you like it में कोई भी डेथ नहीं होती है, ट्वेल्थ नाइट में कोई डेथ नहीं होती, उसी तरह मच अडू अबाउट नथिंग में लगभग कोई भी डेथ नहीं होती है।
ट्वेल्थ नाइट में आप देखेंगे मॉलवेलियो को बंद कर दिया जाता है कमरे में, तो ऐसा लगता है कि अब मॉलवेलियो की डेथ हो जाएगी और ये बन जाएगा एक ट्रेजेडी, बट नहीं होता है, डेथ होते होते बच जाता है। एज you like it में भी उसी तरह दिखाता है, उसी तरह मच अडू अबाउट नथिंग में भी हीरो को डेथ साबित कर दिया जाता है, लेकिन एट लास्ट क्या होता है, पता चलता है एट the end कि हीरो जिंदा है। तो यहाँ पे ये तीनों ही प्ले एक ही कैरेक्टरिस्टिक्स शो करते हैं कि डेथ होने वाली है बट डेथ नहीं होती है। Okay, next, the plot of Much Ado About Nothing share shares many features with which Shakespeare's comedy. तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि मच अडू अबाउट नथिंग का जो प्लॉट है वो शेक्सपियर की किस कॉमेडी के साथ कई विशेषताएं शेयर करता है, तो the the winter's tale के साथ। Okay, next, the plot of Much Ado About Nothing also shares significant elements with which Shakespearean tragedy. तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, मच अडू अबाउट नथिंग का जो प्लॉट भी शेक्सपियर की ट्रेजेडी के साथ महत्वपूर्ण एलिमेंट को शेयर करता है। तो कौन सी ट्रेजेडी है, रोमियो एंड जूलियट की। Okay, next, the courtship between which two characters makes Much Ado About Nothing so memorable. तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि वह प्रेमालाप जिसके बीच दो कैरेक्टर बनते हैं मच अडू अबाउट नथिंग में इतना यादगार, तो कौन से ऐसे कैरेक्टर हैं जो बहुत यादगार बने, बने, बनते हैं, तो Benedick and Beatrice. Much Ado About Nothing की जब बात आती है तो हमारे दिमाग में यही दो कैरेक्टर आ जाते हैं, बेनेडिक एंड बीट्राइस। तो इस वजह से ये प्ले बहुत ज़्यादा मेमोरेबल हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in what country does Much Ado About Nothing take place. तो किस कंट्री में, किस देश में होता है ये प्ले, तो इटली में होता है। नेक्स्ट, ओके, आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन है, at the start of the play Leonato is preparing to welcome home his friend from. तो प्ले की शुरुआत में लियोनार्डो अपने दोस्त का welcome करने की तैयारी करता है, कहाँ से, उसका दोस्त कहाँ से आता है, वॉर से। Next, after Claudio leaves Hero at the altar, Hero's family tells everyone that. यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि क्लॉडियो को हीरो के छोड़ने के बाद वेदी पर हीरो को, हीरो का परिवार सबको क्या बताता है, कहता है कि हीरो डाइड ऑफ ग्रीफ। उनका परिवार कहता है कि हीरो जो है वो शोक से मर गई है, मतलब ग्रीफ से, दुख से मर गई है। Next, who are the local heads of police. तो स्थानीय पुलिस प्रमुख कौन होते हैं, Dogberry and Burgess. Next, at the, at the end of the play how many couples get married in total. तो प्ले के अंत में कितने कपल्स की शादी होती है टोटल, तो दो ही लोग की शादी होती है। Okay, next, which character has a suspicious nature that sees them easily tricked by evil rumours and hasty to take revenge. तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि कौन सा कैरेक्टर इस संदिग्ध स्वभाव है, कौन से कैरेक्टर का एक सस्पिशियस नेचर है जो उन्हें बुरी अफवाहों से आसानी से धोखा देता है और बदला लेने के लिए जल्दबाजी करता है। तो कौन सा ऐसा कैरेक्टर है जो एक सस्पिशियस नेचर है और जिसे इविल जो र्यूमर्स है उसको आसानी से उसमें आसानी से वह धोखा खा जाता है और जल्दी ही बदला बदला लेने के लिए राजी हो जाता है। तो क्लॉडियो है, क्योंकि क्लॉडियो को कितने अच्छे से वो ला के डॉन जॉन अपने एविल प्लॉट को ला के सामने रख देता कि हीरो हीरो अच्छी नहीं है, हीरो का कैरेक्टर ऐसा है, और वो तुरंत मान भी लेता है। तो वो एक सस्पिशियस नेचर है, कौन? क्लॉडियो। इसलिए उसका फ़ायदा डॉन जॉन और ब्रोचियो मार्केट करते हैं। Who is the nobleman from Aragon that is sometimes referred to, uh, to as prince? तो यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि एरागॉन का वह वह नोबल मैन कौन है, वो रईस कौन है जिसे कभी-कभी प्रिंस कहा जाता है, तो डॉन पेड्रो को कहा जाता है। Who is Antonio? Antonio कौन है यहाँ पे, तो हीरो के अंकल हैं। Next, in recent production of the play which character is sometimes stage as Don John's lover? तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि कि रिसेंट में, हाल ही में प्ले की प्ले के प्रोडक्शन में किस कैरेक्टर को कभी-कभी डॉन जॉन के प्रेमी के रूप में स्टेज किया जाता है, मंचित किया जाता है, तो डॉन जॉन के प्रेमी के रूप में कॉनरेड को मंचित किया जाता है, स्टेज किया जाता है, दिखाया जाता है। Okay, next, who sings in who sings the songs, ये गीत कौन गाता है? Shy no more ladies encouraging women to accept man's infidelity. तो मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है कि ये गीत कौन गाता है कि महिलाओं को पुरुषों की बेवफाई स्वीकार करने के लिए, तो बालसर गाता है कि शाई नो मोर लेडीज, अभी हमने पढ़ा भी है। Next, which character rails against the unequal status of women saying oh that I were a man for his sake. तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि कौन सा कैरेक्टर, कौन सा कैरेक्टर असमान स्थिति के खिलाफ है, महिलाएँ महिलाएँ कह रही हैं काश मैं उसके लिए एक पुरुष होती, तो Beatrice. Okay, next, who challenges Claudio to a duel after he jilts Hero. तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि हीरो को जिल्ट्स यानी कि हीरो को झुकाने के बाद क्लॉडियो को द्वंद्व युद्ध के लिए कौन चुनौती देता है, डुअल के लिए कौन चुनौती देता है, तो बेनेडिक्ट देता है। Who is the only one of the play's gallants fine gentleman not to end up with a wife and the end. तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि नाटक के नाटक के जो वीरों हैं यानी कि अच्छे सज्जनों में से कौन कौन सा ऐसा कैरेक्टर है जो एंड में एक पत्नी के साथ समाप्त नहीं होता है, जिसको पत्नी नहीं मिलती है, तो डॉन पेड्रो को नहीं, क्लॉडियो को हीरो मिल जाती है, बेनेडिक्ट को बिट्राइस मिल जाती है, लेकिन डॉन पेड्रो को अंत में ये एक ऐसा जेंटलमैन है जिसे वाइफ नहीं मिलती है। Okay, next, who is the first man to propose marriage to Beatrice either seriously or in jest. तो यहाँ पे क्या कहा जाए, बिट्राइस को शादी का प्रस्ताव देने वाला पहला व्यक्ति कौन है, चाहे वो सीरियसली दिया हो या फिर जेस्ट में दिया हो, मजाक में दिया हो, तो डॉन पेड्रो ही है। Okay, next, Which historian which histrionic character begs to be sent to the furthest inch of Asia rather than speak to Beatrice. तो यहाँ पे क्या कहा जा, कहा जा रहा है कि बिट्राइस से बात करने के बजाय कौन सा हिस्टेरियन कैरेक्टर है जो एशिया के सबसे दूर के इंच में भेजा जाना चाहता है, तो बेनेडिक है। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। Countries in this play embody the ideal of the ideal of sprezzatura sprezzatura in which wit and grace are suppose to appear. तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि इस प्ले में दरबारी स्प्रेजुटुरा के आदर्श को धारण करते हैं जिसमें बुद्धि और अनुग्रह प्रकट होना चाहिए और क्या होना चाहिए, एफर्टलेस भी होना चाहिए। Okay, next, which character holds power over his friends by virtue of his social status. कौन सा कैरेक्टर अपनी सामाजिक स्थिति के आधार पर अपने दोस्तों पर अधिकार रखता है, तो डॉन पेड्रो रखता है। नेक्स्ट है Shakespeare uses way Beatrice and Benedick are fooled into falling in love to demonstrate that deceit is not inherently. तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि शेक्सपियर ने जिस तरह से बिट्राइस और बेनेडिक्ट को प्यार में पड़ने के लिए मूर्ख बनाया है, ये प्रदर्शित करने के लिए कि छल स्वाभाविक नहीं है, evil. Okay, next, in the context of the play hero's death is. इस प्ले के कंटेक्स्ट में हीरो की डेथ क्या है, एक सिंबॉलिक है। ओके, नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है which of these scenes represent the climax of the play. तो इनमें से कौन सा जो सीन है वो क्लाइमेक्स का प्रतिनिधित्व करता है, रिप्रेजेंट करता है, तो हीरोज शेमिंग का। Next, Much Ado About Nothing is a comedy by William Shakespeare thought to have been written in. तो मच अडू अबाउट नथिंग एक कॉमेडी है जिसको विलियम शेक्सपियर ने लिखा गया है, जो कब लिखा गया है, तो पंद्रह सौ अट्ठानवे और निन्यानवे के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है Shakespeare's Much Ado About Nothing is grouped under the heading to be stayed along with. तो यहाँ पे क्या कहें, शेक्सपियर का जो मच अडू अबाउट नथिंग है टू बी स्टेड शीर्षक के साथ समूहिक समूहीकृत किया गया, यानी कि ग्रुप्ड किया गया है, जैसे कि Henry Fifth, As You Like It, Ben Jonson की Every Man in His Humour. Okay, अगला क्वेश्चन है in whose household are Don Pedro, Claudio and Benedick invited to stay stay for a month. तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि डॉन पेड्रो, क्लॉडियो और बेनेडिक्ट बेनेडिक्ट को किसके घर में एक महीने के लिए रहने के लिए आमंत्रित किया गया है, किया गया था, तो लियोनार्डो के।
ओके स्टूडेंट्स, इतना ही क्वेश्चन रहने देते हैं क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जा रही है। ओके, बाकी जो भी क्वेश्चन बन बन रहे हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो गई है। फिफ्टी थ्री क्वेश्चन हमने कर लिए हैं, इसमें वन ज़ीरो थ्री क्वेश्चन है I think, तो फिफ्टी थ्री हमने कर लिया है, बाकी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ओके, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और इसका पीडीएफ चाहिए तो आप Hina English Classes से टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हैं। इस प्ले को अच्छे से पढ़िएगा, चाहे वो कैरेक्टर हो, चाहे कोई भी क्वेश्चंस हो या फिर इसकी समरी हो, क्योंकि इस प्ले से क्वेश्चंस अक्सर पूछे, मतलब एग्जाम में मेनी टाइम्स पूछे गए हैं। ओके स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching. पढ़ते रहिए, खुश रहिए, तैयारी अपनी करते रहिए। ओके, तैयारी को ब्रेक होने मत दीजिएगा। Thank you.